हेलो गाईज, वेलकम टू मैं चैनल और आज मैं आपके साथ एर करें वैस कटलेट की रेस्पी बहुत ही टेस्टी बनते हैं और साथी इससे बनाना बिल्कुल आजान है बिल्कुल भी खुटलिया नहीं होती है तो इसलिए हम करेंगे इसे कदूकस और यह लीजे आलो को कर लिया कदूकस है और अब हम इसमें डाल देंगे सब्जिया और सब्जियों मैं ले रही हूं मतल बारिक चौप की वी सिम्ला में बारिक चौप कीई ही पींस थोड़ी सी ड पारिक चोपके वहारा दनिया, 1⁄फ टीस्पून लाल मिर्जी पाउडर, 1⁄फ टीस्पून जीरा पाउडर, 1⁄फ टीस्पून गरम मसाला, और टेस्ट के कोड़िंग डाल देंगे नमक, 1⁄फ टीस्पून काली मिर्जी पाउडर, 1⁄फ टीस्पून अमचूर पाउडर, थो अब हम करेंगे अच्छे से मिक्स और ये लिजए सभी को कर लिए अच्छे से मिक्स ये हमारा मिक्स जर्बन के हो गया तयार और अब हम लेंगे एक बॉल और इसमें डालेंगे हाफ कप मैदा हाफ टी स्पून काली मिर्ची पाउडर हाफ टी स्पून नमक थोड़ा सा डाल देंगे इसमें पानी और अच्छे से करेंगे इसे मिक्स हमें इसका नहीं ज्यादा गाड़ा गोल बनाना है और नहीं ज्यादा पतला थोड़ा सा इसमें डाले पानी और अच्छे से करें इसे म मैदा वाला लो और साथ ही मैं ले रही हूं जो बारिक वाली सिवाया होते ना वो सिवाया हातों पर थोड़ा सा लगाएंगे oil ताकी बिल्कुल भी चिपके ना जिस तरह से हम टिक्की बनाते हैं उसी तरह से इसे बना ले दाल देंगे मैदा वाले गोल में और अब हम इस पे लगा लेंगे सिवया इसी तरह से बाकी की कटलेट भी बना की करेंगे तयार और अब हम करेंगे ने फ्राइ और फ्राइ करने के लिए ओईल को मैंने ओल्ड रेडी कर लिया गरम ओईल करम होने के बाद फ्राइ करने के लिए इसी डाल देंगे ओईल में इस टेज पर गैस का फ्लेम रखेंगे मीडियम और मीडियम फ्लेम पर दोनों साइट से पलटते हुई करेंगे फ्राइ जब तक इसका गोल्डन कलर ना आ जाए इन्हें फ्राइ होने में ज़्यादा टाइम नहीं रखतें सिर्फ दो मिनट में अच्छे से हो जाते हैं और ये लिजए दोनों साइट से अच्छे से फ्राइ हो जुके आप देख सकते हैं काफी अच्छा इसका कलर आए अब हम इसे निकालेंगे एक टीशू पेपर भी ताकि इसका एक्ट्रा ओइल निकल जाए और ये लिजए हमारे वैज कट्रेल बनके हो गए तयार देखते ही आ रहा है ना मौह में पानी काफी टेश्टी बनते हैं तो आप इस रेसिपी को ट्राइ करें अगर आपको नेस्ट वीडियो में फिर मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाइबाए टेक केर